नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज की एक बड़ी खबर है B.Ed वालों के लिए। देखिएगा टीजीटी, पीजीटी और आपका lt grade शिक्षक भर्ती ये आपकी होने जा रही और इसका जो विज्ञापन जारी किया जाएगा आज चुनाव के तुरंत बाद जो है ये दोनों की दोनों भर्ती आपकी एक साथ शुरू की जाएगी। और यहाँ पे देखिएगा, आज जो ये न्यूज़ दी है इसके बारे में बताया कि आपका एलटी में कितने पदों का अधियाचन मिल चुका और कितने पद जो है इसमें 2018 वाली जो भर्ती थी उसमें खाली रह गए थे। इसके अलावा देखिएगा टीजीटी पीजीटी के जो पद है उनका भी अधियाचन मिल चुका है, लगभग इसमें जो है पाँच हज़ार पदों पर अभी मिला और ये जो भर्ती होगी लगभग आपकी सात हज़ार प्लस पदों पर ये आपकी होनी है। बाकी इसकी देखिएगा क्वालिफिकेशन क्या है, कौन कौन इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है उसके लिए भी हम देखेंगे। बाकी आपका एग्जाम पैटर्न क्या है आपका टीजीटी पीजीटी के लिए, बाकी आपका lt grade के लिए हम देखने वाले। तो पूरी इस वीडियो को जो है अच्छे से देखना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, देखिएगा इसमें कि आपका जो है शिक्षकों के हज़ारों पदों पर होगी भर्ती यहाँ पे। इसके अलावा राजकीय विद्यालय और अशासकीय महाविद्यालयों में इसी वर्ष भरे जाएंगे आपके पद। तो ये आपकी जो भर्ती शुरू होगी ये आपकी चुनाव के तुरंत बाद ये आपकी शुरू हो जाएगी। और देखिएगा ये जो आपका lt grade शिक्षक भर्ती आपकी 2018 में जो हुई थी उसमें लगभग साढ़े तीन हज़ार के पद आसपास जो है खाली रह गए थे और अभी देखिएगा 1207 पदों पर अधियाचन मिला। इसके अलावा कुछ और अभी पद जो है तो कुल मिला के ये भर्ती भी आपकी लगभग सात हज़ार प्लस पदों पर ये आपकी होनी है lt grade के लिए। और lt grade के लिए जो है जिनका B.Ed कंप्लीट हो चुका है वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देखिएगा राजकीय इंटर कॉलेज एवं अशासकीय माध्यमिक विद्यालयों में सहायक अध्यापक के हजारों पदों पर भर्ती की तैयारी है। इसके लिए विज्ञापन का इंतजार जो है किया जा रहा है। विधानसभा चुनाव के बाद जो है इसमें विज्ञापन जारी किए जाएंगे। और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को जो है राजकीय इंटर कॉलेज में lt grade के तकरीबन 1207 पदों पर जो भर्ती के लिए अधियाचन मिल चुका है। इसके अलावा lt grade शिक्षक भर्ती 2018 के विभिन्न विषयों में रिक्त रह गए 3000 से अधिक पद जो है रह गए थे, इन पदों पर भी भर्ती होनी है। तो कुल मिला के आपकी 7000 पदों पर ये भर्ती होगी आपकी lt grade शिक्षक भर्ती की। और यहाँ पे देखिएगा अशासकीय माध्यमिक विद्यालयों में आपका सहायक अध्यापक टीजीटी एवं प्रवक्ता पीजीटी के तकरीबन 5000 पदों पर ये भर्ती के लिए जो है उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की जो है अधियाचन मिल चुका है। इनमें से जो है आपका 16 विषयों में आपका टीजीटी की आपकी ये परीक्षा होगी और आपका 23 विषयों में आपकी पीजीटी का जो अधियाचन मिला है अभी तक। और यहाँ पे देखिएगा प्रतियोगी छात्र मोर्चा के अध्यक्ष विक्की खान ने मांग की है कि इन पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जो है शीघ्र ही जारी किया जाए। तो ये जो आपका विज्ञापन है ये आपका चुनाव के तुरंत बाद आपका जो है आ जाएगा, अच्छे से अपनी तैयारी में लग जाएगा। बाकी आपका क्या क्या इसके लिए सिलेबस है वो भी हम देख लेते हैं। अभी देखिएगा इसमें सबसे पहले देख लेते हैं आपका lt grade शिक्षक भर्ती के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा ये जो परीक्षा होगी आपकी 150 क्वेश्चन की ये परीक्षा होगी, 150 इसमें नंबर होता है। ये जो आपका पेपर होगा ये आपका दो पार्ट में होगा। पार्ट वन में आपके इसमें 30 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ये 30 क्वेश्चन सभी विषयों के हो गया, जैसे आपका इतिहास है, भूगोल है, संविधान है, अर्थशास्त्र है, आपका कंप्यूटर से क्वेश्चन पूछा जाएगा आपका 2-3 क्वेश्चन, इसके अलावा गणित से 3-4 क्वेश्चन पूछा जाएगा और आपका करंट अफेयर इसमें रहेगा। बाकी 120 जो क्वेश्चन रहेगा ये आपका मेन सब्जेक्ट का रहेगा, जो कि आपका ग्रेजुएशन में आपका रहा होगा या जिस सब्जेक्ट से आप फॉर्म अप्लाई करोगे। तो कुल मिला के आपका 150 क्वेश्चन पर ही आपकी मेरिट जो है इसमें बनाई जाएगी। बाकी इस परीक्षा के लिए निगेटिव मार्किंग जो है आपकी वन बाई थर्ड है। अगर आप 3 क्वेश्चन गलत करते हो तो एक सही जो क्वेश्चन होगा वो इसमें कट जाएगा, ठीक है। बाकी देखिएगा इसमें जो आपका टीजीटी का सिलेबस है इसमें आपका 125 क्वेश्चन इसमें पूछे जाएंगे और इसी पर आपकी जो मेरिट है वो बनाई जाएगी। इसमें देखिएगा निगेटिव मार्किंग नहीं है इस परीक्षा के अंदर। बाकी आपका पीजीटी के अंदर भी आपका 125 क्वेश्चन होगा और इसमें भी कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है। बाकी बात कर लेते हैं इस परीक्षा की, तो ये परीक्षा लगभग आपकी कब तक होगी। जब देखिएगा नोटिफिकेशन निकाला जाएगा तो ये माने कि लगभग आपको 4 से 5 महीने का इसमें जो है समय मिलेगा आपको lt grade या आपका जो है टीजीटी पीजीटी परीक्षा के लिए। तो ये मान के चलेगा अभी से आप अपनी तैयारी में लग जाइएगा, अच्छे से अपना जो सब्जेक्ट है उसको कवर करिए। जो पिछला पेपर था 2018 का वो देखिएगा, बाकी अभी जो टीजीटी पीजीटी का जो पेपर हुआ उसमें अपने सब्जेक्ट का वो देखिएगा। तो इससे अच्छे से आपको जो है जो एग्ज़ाम का पैटर्न होगा वो भी आपको क्लियर हो जाएगा। बाकी अगर आपका कोई डाउट्स बचा है तो आप कमेंट कर दीजिएगा, आपको जो उसका रिप्लाई कर दिया जाएगा।